हेलो एवरीवन, सो इस वीडियो में हम लोग क्या करने वाले हैं, NDA का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। बट इसको हमने क्या किया है कि जितने भी क्वेश्चंस है ना सबको पार्ट वाइज कर दिया, लाइक Relation and Function एक में, कॉम्प्लेक्स नंबर दूसरे में, है ना, सबको अलग अलग करके सॉल्व करेंगे। इसमें कुछ ट्रिक्स होगा वो बताऊंगा मैं, एंड साथ ही साथ इस सारे क्वेश्चन का डिटेल सॉल्यूशन करने वाले हैं, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं बहुत ही फर्स्ट क्वेश्चन से। So the first question is from mapping, है ना, मैपिंग से ये क्वेश्चन है। क्या है? A mapping f such that a to b defined as fx is equal to 2x plus 3 by 3x plus 5, x belongs to A, if f is onto then what are the value of a and b, है ना। सिंपल सा क्वेश्चन क्या है, अगर आपको एक चीज पता होगा कि अगर फंक्शन f defined है a to b का, है ना, a to b के लिए डिफाइंड है, सो यहाँ पे a का वैल्यू क्या होता है, सो a is basically क्या होता है, डोमेन, राइट, एंड b क्या होता है, b को डोमेन होता है, राइट। A हो गया डोमेन एंड b क्या हो गया, को डोमेन। एंड b का ही वैसा वैल्यू, जैसे मान लो कि एक हमारे पास ये a हो गया डोमेन, अब डोमेन का वैल्यू हम रखेंगे फंक्शन में f के अंदर तो कुछ आउटपुट आएगा और जो आउटपुट आएगा वो हमारा रेंज हो जाएगा। क्लियर है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो दो चीजें दे रखी है, एक है ऑन टू फंक्शन। तो ऑन टू फंक्शन का मतलब क्या होता है, अगर ऑन टू फंक्शन का मतलब समझे तो जहां पे आपका रेंज, जहां पे रेंज और को डोमेन है ना, जहां पे रेंज और को डोमेन दोनों इक्वल आ जाए तब हम बोलेंगे फंक्शन क्या है, ऑन टू होगा। क्लियर है, ये चीज क्लियर है, ठीक है, ओके। सो ये बोला जा रहा है ना कि फंक्शन जो है ना, जो भी ये मैपिंग दे रखा है, ये क्या हमारा ऑन टू है। That means जो बी का वैल्यू होगा यही डोमेन, यही को डोमेन होगा और यही रेंज होगा, है ना। और ए तो ऑब्वियसली क्या होगा, डोमेन होगा। सो डोमेन तो हम इसका निकालना सिंपल जानते हैं। ये फंक्शन है two x plus three by three x plus five, right. F x is equal to है, f x is equal to है two x plus two x plus three by three x plus five, two x plus three by three x plus five, है ना। अगर इसके बारे में बात करें, सबसे पहले अगर इसके डोमेन के बारे में बात करें तो डोमेन कैसे निकालेंगे हम, सो डोमेन ये एफ एक्स कब डिफाइंड होगा, सो ऐसे लिखेंगे ना, f x is defined, f x is defined when, only when, कब डिफाइंड होगा, जब इसका denominator equal to not equal to zero होगा। That means three x plus five not equal to zero, है ना। यानी यहां से क्या आएगा, x not equal to five by three. So इसके डोमेन के बारे में अगर बात करें तो सारा रियल वैल्यू होगा, सारा रियल वैल्यू होगा, बस किसको छोड़ना है, तो माइनस फाइव बाई थ्री को छोड़कर, राइट। अगर इसको आप इंटरवल के टर्म में लिखना चाहते हो तो कैसे लिख दोगे, so minus infinity to minus five by three, ठीक है, union minus five by three to infinity. तो ये हो गया इसका डोमेन, राइट। अब हम निकालना चाहते हैं रेंज। अब आप क्या निकालेंगे, रेंज निकालना चाहते हैं। तो रेंज के लिए क्या करते हैं, सबसे पहले बात रेंज के लिए हम क्या करते हैं, इसको y मान लेते हैं, तो y बराबर two x plus three divided by three x plus five. Just इसका शॉर्टकट भी बताने वाले, जस्ट वेट करो आप। ये हो गया। अब क्या करते हैं, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो three x y plus five y is equal to two x plus three, right. अब यहाँ से हम फर्दर सिंप्लीफाई करें तो क्या लिख सकते हैं यहाँ से, यस यहाँ से क्या लिख सकते हैं, ये वाला टर्म इधर आएगा तो x कॉमन तो हो जाएगा three y, three y minus two, right, and this equal to three minus five y. यहाँ से x बराबर क्या हो जाएगा, सो x बराबर हो जाएगा three minus five y divided by three y minus two, है ना। अब ये कब डिफाइंड होगा, ये कब डिफाइंड होगा, जब three y minus two not equal to zero होगा, यानी y का वैल्यू जब not equal to two by three होगा, ठीक है ना। तो y का वैल्यू क्या दे रहा है, बेसिकली रेंज दे रहा है, है ना, रेंज ही तो होगा। यहाँ पे ये भी बोल रखा है कि फंक्शन जो है, जो मैपिंग दे रखा है वो क्या है, ऑन टू है, तो जो कोडोमेन होगा वो रेंज के बराबर होगा, क्लियर है ना। तो देखो रेंज हमारा क्या होना चाहिए, टू बाई थ्री नहीं होना चाहिए, इसके अलावा और सारा वैल्यू होगा, दैट मीन्स रियल हो जाएगा, लेकिन क्या नहीं होगा, टू बाई थ्री, राइट। अगर इंटरवल के टर्म में आप लिखना चाहो तो क्या हो जाएगा, minus infinity to two by three union two by three to infinity. ये हो गया इसका रेंज, क्लियर है क्या। अब देखो ऑप्शन में चलते हैं, ऑप्शन में क्या है, सो, कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो सकता है अगर आप देखोगे तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा यहाँ पे, एक बार चेक करो आप। यस, सो ए सारा real minus five by three छोड़कर, ठीक है। और बी की बात करें यानी रेंज हो गया तो B minus two by three, minus two by three नहीं आ रहा था, टू बाई थ्री आ रहा था, right. So minus five by three and two by three, minus five by three and two by three, yes option D जो हमारा करेक्ट हो जाएगा, राइट। बट ये तो थोड़ा बहुत लेंदी प्रोसेस हो गया ना, क्या इसको शॉर्टकट से बना सकते हैं? बिल्कुल बना सकते हैं। कैसे बनाएँगे, तो जस्ट ये आपको मैं बता रहा हूँ। शॉर्टकट के लिए आप ध्यान रखो एक बार। शॉर्टकट के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले सपोज हमारे पास कोई फंक्शन दिया हुआ है f x is equal to a x plus b divided by c x plus d, ठीक है। तो सबसे पहले डोमेन क्या हो जाएगा इसका, डोमेन क्या हो जाएगा, equal to all real except इसको कर दो zero minus d by c, ये तो क्लियर है, है ना, सारे real except minus d by c को, ओके। अब अगर रेंज की बात करें तो रेंज क्या हो जाएगा, सारा रियल एक्सेप्ट किसको, तो ऊपर वाले का कोफिशिएंट ए और नीचे वाले एक्स का कोफिशिएंट बाई सी, बस हो गया सिंपल, राइट। अब देखो ना इस क्वेश्चन में इस क्वेश्चन में अगर चलते हैं हम, सो देखो यहाँ पे रेंज के बारे में अगर बात करेंगे तो क्या आ जाएगा, रियल और रियल एक्सेप्ट क्या, two by three, two by three, और domain minus five by three को छोड़कर। तो कितना जल्दी बन गया क्वेश्चन, राइट। सो इस तरीके से आप क्वेश्चन बना सकते हो। क्लियर है? ठीक है। और भी कुछ चीजें मैं चाहूँगा कि आपको बता दूँ यहाँ पे, ताकि आपसे क्वेश्चन पूछा जाए तो इजीली बना सको, ठीक है ना। कुछ चीजें आपको नोट डाउन करनी है कि अगर हमारे पास कोई फंक्शन एफ एक्स है ना, अगर कोई फंक्शन एफ एक्स है और बोला जाए कि चेक करो कि ये वन वन है क्या, है ना, चेक करने के लिए फंक्शन वन वन है क्या, तो आप क्या करोगे, f x one is equal to f x two करोगे, ठीक है, है ना। अगर केवल एक रिलेशन आता है x one is equal to x two, then function one one होगा, अदरवाइज नहीं होगा, है ना। क्लियर है ये चीज? ओके। जैसे सिंपल एक एग्जांपल से समझ लेते हैं। तो सपोज, सपोज हमने ले लिया एक एग्जांपल, क्या, सपोज कि f x is equal to हमारे पास two x plus three, right. अब क्या करेंगे, एफ एक्स वन निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, two x one plus three. F x two निकालोगे तो क्या आ जाएगा, so this is two x two plus three, है ना। अब दोनों को इक्वल करेंगे तो क्या आ जाएगा, f x one is equal to f x two, तो यहाँ से क्या आएगा, two x one plus three is equal to two x two plus three. यहाँ से ये कट गया, फाइनली आ जाएगा x one is equal to x two. तो एक ही रिलेशन आया, ऐसा करने से एक ही रिलेशन आया, इसलिए क्या हो जाएगा, ये वन वन हो जाएगा। क्लियर, क्लियर है, ठीक है ना। तो ये वन वन चेक करने का, वन वन चेक करने का एक और तरीका है, क्या करो, जो भी अगर हमें फंक्शन दिया हुआ है y is equal to f x, ठीक है ना, ये क्या कर देंगे, यहाँ से डेरिवेटिव फाइंड आउट कर देंगे। डेरिवेटिव फाइंड आउट करेंगे, अगर एफ डैश ऑलवेज इंक्रीजिंग है या एफ डैश ऑलवेज डिक्रीजिंग है, या तो इंक्रीज कर जाए नहीं तो डिक्रीज कर जाए, राइट। जैसे इंक्रीज कर जाए या नहीं तो डिक्रीज कर जाए, है ना। तो इस केस में फंक्शन ऑलवेज वन वन होता है, इंक्रीज कर जाए या डिक्रीज कर जाए, है ना। तो इंक्रीज डिक्रीज कैसे करते हैं, f x greater than zero होता है तो हम क्या कहते हैं कि इंक्रीजिंग फंक्शन है, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है, राइट। और लेस देन जीरो करते तो स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग फंक्शन है, राइट। और डिटेल मैंने बना रखा है इस पे, अ, सारा वीडियो आप जरूर देखना, ठीक है ना। तो इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग इजीली आप पता कर लोगे, है ना। सब जैसे इस वाले सिंपल में करो ना, इस वाले क्वेश्चन में, इस वाले क्वेश्चन में क्या एफ एक्स, अगर आप एफ डैश एक्स निकालोगे तो क्या आएगा, टू एक्स टू आएगा, जो कि ग्रेटर देन जीरो, यानी ये इंक्रीजिंग है। अब इंक्रीजिंग है, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग है, तो ये क्या हो जाएगा, वन वन हो जाएगा, राइट। सो ऐसे आप चेक कर सकते हो। क्लियर है, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट।
यस, ये क्वेश्चन है f x is equal to, ये सारे क्वेश्चन आपके NDA exams 2023 में आए हुए हैं। F x is equal to x square plus two, g x is equal to two x minus three, then what is the value of f g one, right. अब यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि आपसे पूछा गया f g one, right. F g one का मतलब क्या हुआ, F one into G one, है ना। आपको ऐसा नहीं समझना है कि एफ जी लिखा हुआ वन, इसका मतलब एफ ऑफ जी वन, ये दूसरा चीज हो गया, ये दूसरा चीज हो गया, ये कंपोजिट फंक्शन हो गया, है ना। ये अगर लिखा होता फॉग वन तब हम समझ लेते एफ ऑफ जी वन, है ना, बट ऐसा नहीं समझना है, ठीक है। ये क्या है, एक चीज और एकदम समझ लेना है। सब, सपोज आपसे पूछा था एफ प्लस जी एक्स, इसका मतलब क्या है, F x plus g x, right, F x plus g x. अब आपसे पूछा जाए, सपोज यहाँ पे माइनस होता तो यहाँ पे माइनस हो जाता, राइट। अब आपसे पूछा जाता है एफ बाई जी एक्स, इसका मतलब क्या हो गया, F x by g x, है ना। अब आपसे पूछा गया एफ जी एक्स, इसका मतलब क्या हो गया, F x into g x, right. अब सिंपल हो गया क्वेश्चन, आप बना लोगे, राइट। बस इसमें थोड़ा चीजें सम-, थोड़ी चीजें समझनी थी। अब देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, क्या करना है, एफ जी वन यानी F one into G one, F one क्या आ जाएगा, यहाँ पे वन रख लो तो one square plus two into G one क्या हो जाएगा, two into one minus three, so this is three into minus one, so minus three. Simple सा question, option D will be correct. Clear है, है ना। अगर फॉग ये सब के बारे में ध्यान देना, थोड़ा सा ध्यान देना है, है ना, ये इसका मतलब बस F x into g x हो गया। क्लियर है, ठीक है ना। हाँ, अब जैसे आपसे पूछा जाता फॉग एक्स, है ना, तो फॉग एक्स हो जाता F of g x, right, F of g x. अब आपसे पूछा जाता फॉग वन, इसका मतलब क्या हो जाता, F of g one, right, F of g one F. अब देखो जी वन आपने फाइंड आउट किया क्या, जी वन क्या हो जाएगा, two into one, two into one minus three क्या हो जाएगा, माइनस वन, तो ये हो जाएगा माइनस वन। और एफ माइनस वन एक बार निकाल दो आप, एफ माइनस वन यहां से निकल जाएगा, तो माइनस वन का whole square plus two, that means क्या आ गया, थ्री। क्लियर है, राइट, क्लियर है ना, कोई डाउट नहीं है। सो इस तरह से क्वेश्चन थोड़ा सा आपको ध्यान देना अगर ऐसा पूछे तो। क्लियर है, ओके। कुछ और चीजें मैं आपको बता दूं, कुछ और चीजें, ओके। जैसे मान लो अगर आपको दिया हुआ है एफ एक्स, ठीक है, F x is equal to कोई फंक्शन दिया x square plus x to the power four दे दिया, है ना। चेक करना है कि ये ऑड है या इवन है, ऑड है या इवन है, ठीक है ना। तो क्या करेंगे, सबसे पहले फाइंड आउट करेंगे एफ ऑफ माइनस एक्स, ठीक है। एफ ऑफ माइनस एक्स करोगे तो क्या आ जाएगा, माइनस एक्स का whole square plus minus x to the power four, right. So ये क्या आ जाएगा, x square plus x to the power four. अब आप ध्यान से देखोगे कि एफ ऑफ माइनस एक्स आपका आ गया एफ एक्स, ठीक है। अगर एफ ऑफ माइनस एक्स आपका एफ एक्स आ जाएगा तो फंक्शन क्या होगा, इवन होगा, राइट। सपोज एक और function f x is equal to x cube plus x है, यहां से एफ माइनस एक्स निकालोगे तो क्या आएगा, माइनस एक्स का क्यूब प्लस माइनस एक्स। सो क्या हो जाएगा finally, minus x cube minus x, that is minus x cube plus x. यानी यहाँ पे क्या आ रहा है, माइनस एफ एक्स आ रहा है। आप ध्यान से देखो f minus x is equal to minus f x आ गया। अगर ऐसा आ गया तो फंक्शन क्या हो गया, ऑड होगा। अगर दोनों में से कोई भी चीज नहीं आ रहा है तो नाइदर ऑड होगा नॉर इवन होगा, ठीक है, क्लियर है। एक चीज और आप नोट डाउन कर लो, कभी-कभी क्वेश्चन पूछा जाता है, वो क्या है कि अगर कोई ग्राफ दे दिया, अगर ग्राफ हमारा वाई एक्सिस के सिमेट्रिक हो, वाई एक्सिस के सिमेट्रिक हो तो क्या हो जाएगा, इवन। जैसे अगर ये ग्राफ देखोगे तो क्या हो रहा है, ये वाई एक्सिस के सिमेट्रिक है, इधर जो है उधर ही इधर है, है ना, वाई एक्सिस के सिमेट्रिक है। और जो ओरिजिन के सिमेट्रिक होगा, जो ओरिजिन के सिमेट्रिक होगा वो क्या हो जाएगा, ऑड फंक्शन। जैसे इस ग्राफ को देखोगे तो ये क्या हो गया, ऑड फंक्शन हो गया, है ना। ये y is equal to x cube का ग्राफ है and this is y is equal to mod x का ग्राफ है। क्लियर है, कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। सो ये चीज आपको ध्यान रखना। अभी जस्ट क्विक रिकॉल कर रहे हैं, बाकी डिटेल में मैंने पढ़ा रखा है, आप वो देख सकते हो, ठीक है। अब ये क्वेश्चन है next, what is the range of the function fx is equal to x plus mod x if the domain is set of all real numbers? एक चीज और मैं आपको बताऊं, चलो पहले फंक्शन लिख लेते हैं। फंक्शन हमें क्या दिया हुआ है, so fx is equal to x plus mod x, right, है ना, ये चीज दिया हुआ है। एक चीज मैं क्या बता रहा हूं, पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं। एक चीज तो आपको पता है ना कि mod x is equal to x जब x ग्रेटर देन जीरो होता है, एंड इज इक्वल टू जीरो जब x का वैल्यू जीरो होता है, and is equal to minus x जब x हमारा लेस देन जीरो होता है, है ना, होता है ना। ऐसा क्यों? तभी तो बोलते हैं ना कि अगर मान लो मॉड माइनस थ्री होता है तो इसका वैल्यू थ्री होता है। कैसे होता है? क्योंकि हमने पढ़ रखा है ना कि अगर x लेस देन जीरो होता है तो क्या होता है, माइनस एक्स आता है, जब x लेस देन जीरो होता है। तो यहाँ पे माइनस थ्री है जो कि लेस देन जीरो है, तो क्या हो जाएगा, माइनस माइनस थ्री, इसलिए प्लस हो जाता है, ठीक है।
राइट। ओके, अब मेन हमारा है कि इस क्वेश्चन को सॉल्व करना। इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, तो बस ये कंडीशन आप लगा दो, इजीली सॉल्व हो जाएगा। ये जो हमने पढ़ रखा है मॉड का प्रॉपर्टी, सो क्या है, देखो एफ एक्स हमारे पास क्या दे दिया है, एक्स प्लस मॉड एक्स, है ना। अगर हम एफ एक्स की बात करें, है ना, तो एक्स अगर ग्रेटर देन जीरो लेते हैं तो क्या आएगा, एफ एक्स का वैल्यू क्या होगा, जब एक्स ग्रेटर देन जीरो लेते हैं तो x plus x that is two x हो जाएगा, है ना। अब x minus x is equal to zero हो जाएगा, कब, जब एक्स लेस देन जीरो लेते हैं, ठीक है ना। यही दो केस बन रहा है। और एक चीज और चेक कर सकते हो, जब जीरो लोगे यानी x is equal to zero लोगे तो क्या मिल रहा है, जीरो, है ना। अगर आप इसका ग्राफ बनाना चाहोगे, जस्ट ग्राफ बनाकर देखो, एकदम सिंपल ग्राफ तो आपको आना चाहिए। कैलकुलस का कोई भी क्वेश्चन अगर आपको ग्राफ आता है तो इजीली बन जाएगा। तो देखो क्या है हमारे पास, ये f x that is y is equal to zero जब एक्स लेस देन जीरो है, यानी इधर से हमारा ये है, ठीक है, यही हो गया ना y is equal to zero. उसके बाद y is equal to two x है जब x ग्रेटर देन जीरो, यानी ऐसा हो गया ग्राफ, ठीक है। अब देखो यहाँ से क्या रेंज मिल रहा है, तो जीरो और इन्फिनिटी, यानी जीरो को लेकर जीरो से बड़ा, इन्फिनिटी से छोटा, that is option B will be correct. Clear है, कोई डाउट नहीं ना, है ना। तो इस तरह के क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा सकता है एंड आप इजीली सॉल्व कर सकते हो, राइट। ये ग्राफिकल अप्रोच ऑलवेज आप ध्यान रखो, ग्राफिकल अप्रोच बहुत ही सिंपल होता है एंड क्वेश्चन इजीली बन जाते हैं आपके, अ, जो भी एनडीए में पूछा जाता है या जो और भी जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। ओके, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये भी क्वेश्चन सिंपल सा है, है ना, बहुत सिंपल सिंपल सा क्वेश्चन कभी-कभी आ जाता है। एंड बेसिकली अगर बात करें तो क्वेश्चन सिंपल ही होता है, राइट। अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तो आपको दे रखा है यहाँ पे, क्या दे रखा है, यस, क्या दे रखा है, f x is equal to x bracket four x square minus three. आपको फाइंड आउट करना है एफ साइन थीटा, सिंपल ना, F sine theta find out करना है तो क्या करेंगे, एक्स के जगह पे साइन थीटा रखेंगे, so four sine square theta minus three, इसको अगर मल्टीप्लाई कर दें तो four sine cube theta and minus three sine theta. अगर यहाँ से आप माइनस कॉमन ले लो तो क्या हो जाएगा, three sine theta minus four sine cube theta. और ये सिंपल सा एक फॉर्मूला है किसका, साइन थ्री थीटा का, right. So that is option हमारा कौन सा, डी विल बी करेक्ट, ठीक है ना।
यस, सो ऑलमोस्ट इतने ही क्वेश्चन आपसे पूछे गए थे 2023 में। 2023 में ऑलमोस्ट मेरे ख्याल से 4 और 5 क्वेश्चन पूछे गए थे आपसे फंक्शन में, है ना, रिलेशन और फंक्शन में इतने क्वेश्चन आपसे पूछे गए थे, ठीक है। एक चीज और मैं आपको बता दूं, एक आपको ध्यान रखना है R S T, right. R S T मतलब क्या हो गया, R for reflexive, R for reflexive, S for symmetric, symmetric and T for transitive, T for transitive, है ना। सो, अगर कोई भी रिलेशन रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक भी, ट्रांजिटिव भी है, अगर तीनों होगा तो उसको क्या बोलेंगे, उसको क्या बोलेंगे, कौन सा रिलेशन, इक्विवेलेंस रिलेशन। क्या बोलेंगे, इक्विवेलेंस रिलेशन, ठीक है, राइट। सो रिफ्लेक्सिव कैसे चेक करते हैं, एकदम बहुत जरूरी क्वेश्चन इससे आता है। रिफ्लेक्सिव क्या होगा, अगर ए कॉमा ए रिलेशन में प्रेजेंट है तो वो रिफ्लेक्सिव होगा, ठीक है। सिमेट्रिक के लिए क्या करेंगे, अगर ए कॉमा बी प्रेजेंट है, है ना, अगर सपोज वन कॉमा टू प्रेजेंट है, ठीक है, वन कॉमा टू एक रिलेशन दे दिया, प्रेजेंट है ऐसा। अब बोला जाए कि चेक करो ये रिफ्लेक्सिव है, तो चेक करो ए कॉमा ए है, वन कॉमा टू नहीं है, तो रिफ्लेक्सिव भी नहीं है। अब सिमेट्रिक के लिए क्या होना चाहिए, तो ए कॉमा बी होना चाहिए उस रिलेशन में, और बी कॉमा ए भी अगर है तो वो हमारा हो जाएगा सिमेट्रिक। अब जैसे वन कॉमा टू था और इसी में टू कॉमा वन भी हो जाता तो ये क्या हो जाता, सिमेट्रिक हो जाता, राइट, ठीक है ना। अब आपको एक रिलेशन दे दिया ऐसा one comma one two comma two, पूछा जाए क्या ये रिफ्लेक्सिव है, तो ए कॉमा ए, ए कॉमा ए है तो रिफ्लेक्सिव है। सिमेट्रिक का भी समझ में आ गया आपको, है ना। अब एक बार देख लेते हैं ट्रांजिटिव का। ट्रांजिटिव के लिए थोड़ा सा ध्यान देना है, क्या अगर ए कॉमा बी रिलेशन में है, राइट, और बी कॉमा सी भी रिलेशन में है, ठीक है, और ए कॉमा सी भी है अगर, तो वो हो जाएगा हमारा ट्रांजिटिव। क्लियर है क्या? देखो ए कॉमा बी और ये बी आ गया और सी यहाँ पे, तो ए और सी इस वाले में अगर रिलेशन आ गया तो वो ट्रांजिटिव हो जाएगा, और अगर तीनों हो गया रिफ्लेक्सिव भी, सिमेट्रिक भी, ट्रांजिटिव भी, तो वो क्या हो जाएगा, इक्विवेलेंस रिलेशन हो जाएगा। ठीक है, कोई डाउट नहीं है ना, ठीक है। एक और चीज मैं आपको चाहूँगा बताने के लिए, वो क्या है, वो क्या है कि अगर सपोज आपसे बोला जाए कि एक सेट है जिसके अंदर टोटल एम एलिमेंट है, है ना, इसमें कितने हैं, एम एलिमेंट है, ओके, और एक बी सेट है इसमें एन एलिमेंट्स है, एम एन एलिमेंट्स है, है ना। तो आपसे पूछा जाए number of relation Number of relation A to B, A to B में नंबर ऑफ रिलेशन कितना होगा, तो सिंपल टू, एम एलिमेंट है इसमें एम, इसमें एलिमेंट है N, so M into N, यानी two to the power M N, right. Suppose आपको क्वेश्चन दे देता है ऐसे, जरूर देता है क्वेश्चन, क्वेश्चन दे देता है कि ए में आपके पास है वन टू और बी में आपके पास है three four five, right. Number of relation A to B तो कितना हो जाएगा, two to the power two into three, that is two to the power six. Clear है? तो इस तरीके से आप इजीली क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। ओके, सो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में अगेन 2023 का ही क्वेश्चन होगा, बट वो दूसरा पार्ट होगा। ओके, सो आपके लिए इतना ही, फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.